आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं पाली भाषा और संस्कृत भाषा की ध्वनियों में अंतर के बारे में। आजकल कुछ बच्चे पॉडकास्ट और लाइव स्ट्रीम के माध्यम से संस्कृत भाषा को भारत की प्राचीन भाषा बता रहे हैं। इसके लिए वो यवन राजाओं के अभिलेखों का भी उदाहरण दे रहे हैं। संस्कृत भाषा ब्राह्मी में लिखी जा सकती है, ये भी कह रहे हैं। इन्हीं तथ्यों की चर्चा मैं इस वीडियो के अंदर करने वाला हूं। इसमें मैं अपनी रिसर्च का सहारा नहीं ले रहा हूं, बल्कि राजीव पटेल की एक बुक है जिसका नाम है Vaidik Yug Ka Ghalmel, उससे मैं ये जानकारी आपको दे रहा हूं। राजीव पटेल जैसे तमाम उन विद्वानों को मैं नमन करता हूं जो सच को लिखने की हिम्मत रखते हैं। तो अगर आप लोग इस बुक को पढ़ना चाहते हैं तो इसकी जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, चैनल के Telegram पर मिल जाएगी, तो वहां से मंगवाकर इसे आप लोग जरूर पढ़ें ताकि आप लोगों के अंदर जो भ्रम घुसा हुआ है वो दूर हो सके। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत यहां से करेंगे। पेज नंबर है छप्पन और पाली भाषा और संस्कृत भाषा की ध्वनियों में अंतर। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जितना मैंने हाईलाइट किया है इसी को आपको ध्यान में रखना है। जम्मू द्वीप क्षेत्र हमारे देश का जो प्राचीन नाम है वो जम्मू द्वीप ही था। इसके बाद भारतवर्ष हुआ। मैं उत्खनन से प्राप्त स्तंभ लेख, गुहा लेख, लघु लेख और बृहद लेख के जो भाग प्राप्त हुए हैं और उन अभिलेखों पर जो लिखा था उसको पढ़ने में सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप को सफलता मिली थी। उस लिपि का नाम उन्होंने अपनी पुस्तकों में बम्भी लिपि लिखा है, जिसे ब्राह्मी भी कहा जाता है। जबकि सम्राट अशोक के अभिलेखों में धम्म लिपि और सम्राट समुद्रगुप्त के अभिलेख में धम्म लिपि लिखा मिलता है। यहां से मामला गड़बड़ा जाता है। वही चीज मैं आपको यहाँ पे समझाने का प्रयास करूंगा। और आजकल जो बच्चे ये उदाहरण दे रहे हैं कि संस्कृत भाषा ही भारत की सबसे प्राचीन भाषा है, उनकी वो खुद की रिसर्च नहीं है, वो भी दूसरों की रिसर्च का सहारा लेके ये बात कह रहे हैं। आगे लिखा है, बात यहीं से शुरू होती है। अभिलेख पढ़ते समय जेम्स प्रिंसेप को ऐसे कई शब्द मिले हैं जो आज की संस्कृत भाषा के जैसा होने का भ्रम पैदा करते हैं, लेकिन वो सभी शब्द संस्कृत भाषा से कोसों दूर हैं। जैसे अभिलेखों से मिले कुछ शब्द रख रहा हूं, तो यहां पर आपको कुछ शब्द लिखे दिखाई दे रहे होंगे, जैसे बम्ह, बमही, बमहण, भगवतु, उकरंती, ये आपको ध्यान रखने हैं। ये शब्द अभिलेखों में भी मिलते हैं। इन्हीं शब्दों से घालमेल शुरू किया गया है। कुछ भारतीय विद्वान ये दावा करते हैं कि ये शब्द संस्कृत भाषा के हैं, जबकि ये शब्द संस्कृत भाषा के नहीं हैं। अब आप लोग यहाँ नीचे जितना मैंने हाईलाइट किया है इस पे ध्यान दें। आप लोगों ने इसी पुस्तक में बमहण या बामहण और बाभन का प्रयोग सम्राट अशोक के अभिलेख और सम्राट समुद्रगुप्त के अभिलेख में देखा होगा। इस बामहण या बाभन शब्द का अर्थ पाली शब्दकोश अनुसार विद्वान होता है, यानी सम्यक काल में जो भी विद्वान होते थे उन्हें बामण कहा जाता था, जो एक गुणवाचक उपाधि मात्र थी। यहाँ पर आपको समझना है कि बुद्ध और महावीर के समय में जो विद्वान वर्ग होता था उसको कहा जाता था बामहण। अब नीचे ध्यान दें जहां पर मैंने हाईलाइट किया है। पहला बदलाव पाली के बामहण में सबसे पहला व्यंजन बा, उसके बाद आधा मा और फिर हा और अंत में ला लिखा जाता है, जिसको धूर्तों द्वारा संस्कृत में संस्कारित करने के बाद सबसे पहला व्यंजन को ब्रा, यहाँ आपको ध्यान रखना है कि बा जो लिखा हुआ था और डंडा लगा हुआ था उसमें एक रा को जोड़ा गया, यानी संस्कारित किया गया उसको। उसके बाद आधा हा और फिर मा और अंत में ला किया गया। तो इसका जो पूरा अर्थ क्या हुआ, ब्राह्मण। इसको आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब यहाँ गौर करें कि बीच वाले व्यंजन में माँ और हा का स्थान और रूप दोनों का परिवर्तन धूर्तों द्वारा किया गया है। दूसरा सबसे बड़ा बदलाव बा में रा का संयुक्त आकार लेना, जबकि पाली भाषा और ब्राम्ही लिपि के लेखन में ऐसा नहीं होता है। उसका मुख्य कारण है कि पाली भाषा के प्रत्येक शब्द के प्रारंभ और अंत वाले व्यंजन की ध्वनि स्वरयुक्त होती है। ये आपको बहुत अच्छे से समझना है। यह पाली भाषा की मुख्य विशेषता है। पाली में स्वर विहीन वर्णों का उच्चारण ही नहीं होता है, जबकि त्रा या त्रा वाली स्वरूप में किसी भी व्यंजन का रूप रा के साथ बनता है तो उस परिस्थिति में बनने वाला दोनों संयुक्त व्यंजन का स्वर विलोपित हो जाता है, यानी स्वर विहीन आधा रा जिसके साथ जुड़ेगा वह रा अपने साथ जुड़ने वाले दूसरे व्यंजन को भी स्वर विहीन बना देता है, जिस वजह से पाली भाषा में आधा रा वाला त्रा संयुक्त स्वरूप नहीं बनता है। जैसे प्रिय, पिय, प्रमाद, पमाद, प्रजा, पजा, प्रीति, पीति, क्रोध, कोध, विप्र, विप्य, मित्र, मित्र, इंद्र, इंद आदि। अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को दोबारा से देख सकते हो, एक एक शब्द को यहाँ पे आप समझ सकते हो। जो लोग ये कहते हैं कि संस्कृत भाषा से ही पाली का निर्माण हुआ है, प्राकृत का निर्माण हुआ है, लेकिन मैं कहता हूं कि पाली प्राकृत बहुत पुरानी भाषाएं हैं, संस्कृत उसके आगे कुछ भी नहीं है। लेकिन जबरदस्ती संस्कृत को अशोक के काल में जाके स्थापित करने का उद्देश्य लोगों के अंदर दिखाई देता है। आगे बात करते हैं, यहाँ पे आपको ध्यान देना है जितना मैंने हाईलाइट किया है उसको। पाली भाषा और ब्राह्मी लिपि में संयुक्त वर्ण के प्रयोग को समझने के लिए उदाहरण स्वरूप इसके साथ दो अभिलेख दिखा रहा हूं। पहले पर लिखा है भगवतो उकरंती, यानी भा गा वा ता, ता पे उ की मात्रा, फिर बड़ा उ है, आधा का है, फिर रा है, रा पे अंक की बिंदी है, फिर ता है, ता पे छोटी ई की मात्रा है। लिखावट को गौर से देखें, यहाँ पर लिखा हुआ भी है, ये आप देख सकते हो नीचे। चित्र संख्या 21 में भगवतो उकरंती, जिसमें भगवतो के बाद पहला उ, उसके बाद का और रा का संयुक्त है, परंतु इसे आज की भाषा लिपि की लेखनी में देखने की आदत कहें या पढ़ने की आदत कहें, दोनों में से जिसका भी प्रभाव कहें, उस प्रभाव के कारण ब्राह्मी लिपि में ऐसे लिखित शब्दों को का में रा का संयुक्त यानी क्रा पढ़ने की गलती लोग कर देते हैं। इसीलिए मैंने कई अभिलेखों को बहुत ध्यान से पढ़ा है और ये गलती सिर्फ कुछ एक इतिहासकार नहीं करते हैं, एक दूसरे को कॉपी कर करके इतिहासकारों ने पूरे इतिहास का सत्यानाश कर डाला है। किसी राजा के अभिलेख में अगर आज कोई शब्द लिखा मिलता है तो उसका वो अर्थ संस्कृत भाषा में ढूंढने का प्रयास करते हैं, जबकि संस्कृत भाषा में जो अर्थ है, पाली प्राकृत में जो अर्थ है, वो बिल्कुल विपरीत है। और उदाहरण मैं आपको दे रहा हूं, शाक्य मुनि चित्र संख्या 22 में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ भी है, जिसमें पहला वर्ण शा, उसके बाद का और या का संयुक्त प्रयोग है, उसके बाद मु और नी है। इसमें जो संयुक्त शब्द का और या है उसका उच्चारण आधा का और या यानी के होगा, जिसे एक साथ शक्य मुनि पढ़ा जाएगा। उसी प्रकार पाली भाषा और ब्राह्मी लिपि में संयुक्त शब्दों का लेखन व पाठन को देखें। बामहण, ब्रह्म या नमो तस्य भगवतो अरहतो सम्मा संबुद्धस्य, दुख समुदय अरिय सच्चंग पच्चशील अट्ठशील पटिच्च समुपाद धम्मचक्र पवत्तन। यहाँ पर धम्मचक्र पवत्तन, जबकि हिंदी में क्या होगा? धर्म चक्र परिवर्तन। यहाँ जो संयुक्त शब्द दिख रहे हैं वे सभी शब्द संयुक्त होने के बाद भी सबों के अंतिम वर्ण की ध्वनि स्वराकांत है, जबकि संस्कृत में ऐसा नहीं होता है। वहां शब्द के अंतिम वर्ण की ध्वनि संयुक्त होने की वजह से स्वरविहीन होती ही है, और अगर अंतिम वर्ण संयुक्त नहीं है और फिर भी उसे स्वरविहीन करना है तो उसके लिए संस्कृत में विशिष्ट चिन्ह हलंत का आविष्कार किया गया है।
इस हलंत का प्रयोग हर जगह देखा जा सकता है। इस हलंत के प्रयोग से शब्द के अंतिम अक्षर की ध्वनि स्वरविहीन हो जाती है। पाली और संस्कृत भाषा के लेखन और पाठन करने में अंतर करने का सबसे सटीक पहचान यही है, हलंत और विसर्ग। इसको आपको ध्यान रखना है। सबसे बड़ा जो अंतर है वो यही है। उसी प्रकार बम्बी लिपि के लेखन में किसी भी व्यंजन के ऊपर रा का बनने वाला संयुक्त अक्षर शब्द नहीं बनता। उसका पहला कारण है कि बम्बी लिपि के लेखन में शब्दों का सर बांधने की प्रथा नहीं होने की वजह से व्यंजन की आकृति बदलने से है, और दूसरा कारण है कि शब्दों के ऊपर में रा का संयुक्त बनने पर भी जो आकृति बनती है उसी आकृति अनुसार व्यंजन के ऊपर स्वर का प्रयोग किया जाता है। यानी दोनों परिस्थिति में शब्द का स्वरूप जरूर बदलता है। इस कारण रा का ऊपर वाला संयुक्त प्रयोग नहीं होता है। जैसे मार्ग, अगर हम पाली भाषा में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? मग्गो। आर्य, आर्य को लिखेंगे अरियो, अनार्य को लिखेंगे अनरियो, दुर्लभ को दुर्लभो, निर्वाण को निब्बान, अरहत को अरहत, दर्शन को दर्शन, सर्व को सब आदि। बम्बी लिपि में ऐसे लिखना पड़ता है। वहां पर आधा रा जो ऊपर लगाते, जैसे धर्म लिखा है तो धर्म में जो आधा रा ऊपर लिखा है ना, ऐसे नहीं लिखा जाता है। तो जो लोग ये कहते हैं कि ब्राह्मी लिपि में आज की संस्कृत भाषा को लिखा जा सकता है, उन्हें अभी ना तो लिपि का ज्ञान है और ना ही भाषा का ज्ञान है। बम्बी लिपि में, ब्राह्मी लिपि में वो संस्कृत भाषा को कैसे लिखने का प्रयास करते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। उसमें वो कुछ नए अक्षरों का निर्माण करते हैं स्वयं से, तब जाके वो लिखते हैं। लेकिन जो अक्षर राजाओं के अभिलेखों में पाए गए हैं वही अक्षर सर्वमान्य है। आप अपने तरफ से स्वतः उन अक्षरों का निर्माण नहीं कर सकते, या फिर यवन राजाओं के अभिलेखों में प्रयोग किए गए अक्षरों का भी प्रयोग नहीं कर सकते। अगर आप उन यवन राजाओं के अभिलेखों का सहारा ले रहे हैं तब तो निश्चित ही आप विदेशी साबित हो जाओगे, क्योंकि उन अक्षरों का प्रयोग भारत का कोई राजा कर नहीं रहा है। यवनों के, शकों के, पहलवों के या कुषाणों के अभिलेखों का आप उदाहरण देंगे तो आपके उदाहरण को मान्यता नहीं दी जाएगी। मान्यता तो ही दी जा सकती है अगर कोई भारतीय राजा भी उनका प्रयोग अपने अभिलेखों में करवा रहा हो और यवन राजा भी करवा रहे हो, तो मान्यता निश्चित दी जा सकती है कि दोनों राजा करवा रहे हैं। केवल यवन राजा करवा रहे हैं और भारतीय राजा नहीं करवा रहे हैं तो इससे तो यही निष्कर्ष निकलता है कि ये यवन राजाओं की भाषा में प्रयोग किया जाता था। फिर तो निश्चित है कि विदेशी होने का ठप्पा लग ही जाएगा। तो जो आजकल बच्चे पॉडकास्ट में ये क्लेम कर रहे हैं कि उस राजा के अभिलेख में देख लो वहां प्रयोग किया गया है, इस राजा के अभिलेख में देख लो वहां प्रयोग किया गया है, क्या भारत के किसी राजा का उदाहरण नहीं है? ऐसे कई तथ्य हैं जो इस बात को सीधे तौर पर इंगित करते हैं कि भारत की सबसे प्राचीन भाषा संस्कृत नहीं है, चाहे आप कैसे भी उसको देख लो। तो उम्मीद है ये चीज आपको समझ में आई होगी। आगे बात करते हैं। अब आप इसे देखिए, उसी प्रकार की बात यहाँ लिपि के नामकरण की भी है, जिसमें लिपि की लिखावट बम्भी और ब्राह्मी में माँ और हा का स्थान परिवर्तन से लेकर बा में रा का संयुक्त रूप से संस्कारित करने का मामला भी है। सम्राट अशोक और सम्राट समुद्रगुप्त ने क्रमशः अपने अभिलेख में धर्म की बातों से जनता को संबोधित किया है। वहां वहां उन लोगों ने इस लिपि का नाम क्रमशः धम्म लिपि, धम्म लिपि लिखकर संबोधित किया है। इसे चित्र संख्या 23 में धम्म लिपि ये लिखा हुआ है यहाँ पे, और चित्र संख्या 24 में धम्म लिपि ये लिखा हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पर इसको। ये राजाओं के अभिलेखों में लिखे हुए शब्द हैं, इन्हें झुटलाया नहीं जा सकता। जबकि किताबें तो कभी भी लिखी जा सकती हैं। क्या अशोक के समय में हमारे देश में कागज था? क्या समुद्रगुप्त के समय में हमारे देश में कागज का प्रयोग होता था? नहीं होता था। तो कागज पर लिखी हुई बातें सर्वमान्य नहीं हैं, लेकिन अभिलेखों में लिखी हुई बातें ही ऐतिहासिक प्रमाण मानी जाएंगी, क्योंकि उनमें कोई बदलाव नहीं हो सकता है। जबकि कागज पे लिखी हुई बातों को आज बदल कर लिखा जा सकता है, क्योंकि उनमें बदलाव संभव है। तो जहां पर बदलाव संभव है उस पर विश्वास करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो धम्म लिपि का जो उदाहरण है वो सिर्फ अशोक ने ही नहीं दिया है, बल्कि समुद्रगुप्त ने भी दिया है, क्योंकि उस समय उस लिपि का नाम ही धम्म लिपि था। अब यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है, उसको देख लेते हैं। सम्यक काल के समय प्रचलित भाषा के अनुसार बमहण या बामहण का अर्थ विद्वान होता था। यहाँ तक तो आप लोग सहमत हैं। उसी बमहण से एक और शब्द बना हुआ है जिसे ब्रह्म कहा जाता था, जिसका अर्थ क्या होता था? श्रेष्ठ। उस ब्रह्म का अर्थ जानने के लिए सम्यक काल की कुछ घटनाओं को देखना होगा। सम्यक काल में भिक्षु संघ हेतु अनेक विहार थे, लेकिन उन विहारों में कुछ विहार ऐसे भी थे जो भगवान बुद्ध को सबसे ज्यादा प्रिय थे, जिस वजह से ऐसे विहार में भगवान बुद्ध का वर्षावास सबसे ज्यादा बीतता था। वैसे सभी विहार को बम बिहार कहा जाता था। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि उन सभी बिहारों में स्वयं भगवान का निवास होना और उनके निवास होने की वजह से वहां पर भगवान की हमेशा करुणा यानी दया, मुदिता यानी हर्ष मोद, मित्ता यानी मित्रता और उपेक्षा यानी समता रूपी ओज का प्रकाश पुंज बहता रहता था, जिस वजह से उन बिहारों को बम बिहार कहा जाता था। यानी वह बिहार और बिहारों से श्रेष्ठ बिहार थे, जिस वजह से ऐसे बम बिहार वाले स्थानों को श्रेष्ठ बिहार कहा जाता था। तो जो शब्द पाली प्राकृत में प्रयोग किए जा रहे हैं, उन्हीं शब्दों को संस्कारित करके उनका स्वरूप बदला गया है। और ये कब हुआ है? ये हुआ है अशोक के बाद, जब हमारे यहाँ आक्रमणकारी आए तब। ये बात मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि यहाँ के जो थेरवादी थे वो वंशवादी थे, वो अपने वंश वालों को श्रेष्ठ मानते थे और सामने वालों को वो श्रेष्ठ नहीं मानते थे। और इसका अगर आपको उदाहरण चाहिए तो राजा विडूडभ की कहानी है, उसको आप पढ़ सकते हो। वहां जो शाक्यवंशी है वो अपने आप को श्रेष्ठ बताते हैं, जबकि विडूडभ को वो निम्न कुल का बताते हैं। कुल की परंपरा थी, श्रेष्ठ कुल और निम्न कुल की जो परंपरा थी वो उस समय मौजूद थी। और यही चीज अशोक के बाद यवन, शक, पहलव और कुषाणों के साथ की गई थी। इन्हें श्रेष्ठ वंश का नहीं माना गया था, बल्कि निम्न कुल का माना गया था इन्हें। इसीलिए इन्होंने महायान नाम की एक अलग शाखा बनाई थी, जिसमें स्वयं को इन्होंने बमण कहा था। प्रारंभ में यही शब्द था, लेकिन बाद में यही शब्द ब्राह्मण में परिवर्तित हो गया। महायान शाखा में जितने भी दार्शनिक हुए हैं, अधिकतर दार्शनिकों को बमण या आज के इतिहासकारों ने ब्राह्मण ही लिखा हुआ है, चाहे फिर वो नागार्जुन हो, असंग हो, वसुबंधु हो, किसी को भी उठा लीजिए। आगे आपको और उदाहरण देता हूं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए ये बात। यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको समझना है, ऐसे पुरुष के इस अपूर्व विजय को ना कोई देवता, यानी देवता किसको कहा गया है यहाँ, अरहत या भिक्षु को, जो श्रेष्ठ है उसको कहा गया है, ना कोई गंधर्व यानी राजा, ना कोई मार, मार का मतलब है जो राग है, द्वेष है, तृष्णा है, उसको कहा गया है, तथा स्वयं ब्रह्मा यानी श्रेष्ठ विद्वान भी पराजय में नहीं बदल सकते हैं। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इन सब साक्ष्यों से यह स्पष्ट हो जाता है कि ब्रह्म शब्द गुणवाचक है, जिसका अर्थ श्रेष्ठ होता है, जैसे बुद्ध, तथागत, आचार्य या आज का शब्द डॉक्टर, प्रोफेसर, मास्टर, अभियंता और वकील जैसे कई शब्द गुणवाचक हैं। इन सारे शब्दों का महत्व या इनका उपयोग ऐसे गुणवत्ता वाले व्यक्ति के ऊपर किया जाता है, जैसे बुद्धत्व की प्राप्ति के बाद ही किसी को बुद्ध कहा जाता था। तथागत यानी तथ्यता का पालन करने वाले को ही तथागत कहा जाता था। आचार्य यानी आचार्यों का संबोधन भी अच्छे आचरण का पालन करने वाले व्यक्ति के लिए ही ये किया जाता था। जैसे आज हम किसी को आचार्य कहते हैं तो आचार्य का मतलब क्या है? जो अच्छा आचरण रखता है वही आचार्य है, और जो अच्छा आचरण नहीं रखता है फिर वो भले ही आपका शिक्षक क्यों ना हो, लेकिन वो आचार्य नहीं हो सकता। अब हम लोग मुख्य विषय पर आते हैं कि सम्यक काल की लिपि का नाम अभिलेखों पर धम्म लिपि लिखित होने के बाद भी अंग्रेजी विद्वानों ने सभी जगह बम्भी लिपि, जिसको बाद में संस्कारित करके ब्राह्मी लिपि लिखा गया है, क्यों लिखा है, जबकि उस लिपि को पढ़ने का कार्य भी अंग्रेजी विद्वानों ने ही किया है। वे लोग तो सम्राट अशोक और सम्राट समुद्रगुप्त द्वारा लिखी गई लिपि का जो नाम है वो धम्म लिपि या धम्म लिपि से जरूर अवगत रहे होंगे। सही बात है, धम्म लिपि से सभी अंग्रेजी विद्वान अवगत थे, लेकिन सम्यक काल में धर्म का जो अर्थ, गुण, स्वभाव, लक्षण था, उस गुण, स्वभाव, लक्षण वाले धर्म का सामंती काल में अपहरण कर लिया गया। सामंती काल यहाँ पर उस समय को कहा जा रहा है जब देश में जातिवाद बनाया जा रहा था, जब लोगों को वर्ण व्यवस्था में डाला जा रहा था, ऊंच नीच की भावना लोगों के अंदर डाली जा रही थी, उस समय को यहाँ पर सामंती काल कहा गया है। सामंती काल के उदय के बाद से गपोड़ी कलम कसाईयों ने जबरदस्ती अपनी लेखनी द्वारा शब्दकोश में धर्म का अर्थ गुण, स्वभाव, लक्षण से बदलकर संप्रदाय, मजहब, रिलीजन का पर्यायवाची कर दिया। यानी धर्म अब किसी के गुण, स्वभाव, लक्षण को नहीं कहकर किसी के संप्रदाय, किसी के मजहब, किसी के रिलीजन को ही धर्म कहा जाएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा रुकना चाहूंगा। धम्म और धर्म दोनों शब्दों पर मैंने वीडियो बनाया है। काफी सारे लोगों ने उस पर प्रतिक्रिया दी थी कि आप ये गलत परिभाषा दे रहे हो, धम्म की परिभाषा और धर्म की परिभाषा एक ही है, जबकि जो धम्म की परिभाषा है उसका जो विरोधी रूप है वो है धर्म। धम्म का अर्थ जो है वो बिल्कुल अलग है, आज जो धर्म का अर्थ है वो बिल्कुल अलग है। किसी संप्रदाय को भी धर्म कहा जा रहा है, किसी मजहब को भी धर्म कहा जा रहा है, रिलीजन को कहा जा रहा है। ये आपको यहाँ पे समझना है। अब अगर उस लिपि का नाम धर्म लिपि से संबोधित किया जाता है तो निश्चित ही वह लिपि किसी संप्रदाय, मजहब और रिलीजन की लिपि बनकर रह जाएगी। जो अंग्रेजी विद्वान थे उन्होंने ये समझा कि अगर इस लिपि को अगर हम नाम दे देंगे धम्म लिपि तो ये बौद्धों की लिपि बन जाएगी, तो इसीलिए इसको हम ब्राह्मी लिपि, और ये नाम भी कहाँ मिलता है, ये भी बौद्धों की किताबों में मिलता है। ललित बिस्तर नाम की एक किताब है, उसमें मिलता है। आज धर्म का वह गुण, लक्षण, स्वभाव बदल गया है। इस वजह से अंग्रेजी विद्वानों ने उस लिपि को भारत की प्रथम पठनीय लिपि और श्रेष्ठ लिपि के खिताब से सुशोभित करते हुए नामकरण करना ज्यादा उपयुक्त समझा होगा। ऐसा भी देखा गया है कि पहला पुत्र, पहली कमाई, पहला आविष्कार, पहली खोज, यानी हर वो पहली ज्ञात और लाभकारी वस्तु विचार ज्ञान को श्रेष्ठ ही कहा जाता है। फिर यह है भारत की प्रथम ज्ञात और पठनीय लिपि का नामकरण भी श्रेष्ठ होना चाहिए और उस श्रेष्ठ नाम को ही पाली भाषा में बम्भी कहते हैं, ये आपको समझना है। जो श्रेष्ठ है उसी को पाली भाषा में बम्भी कहा जाता है। बौद्ध धर्म का एक ग्रंथ है ललित विस्तर, उसमें कई लिपियों के नामों की चर्चा की गई है, उसमें एक बम्भी लिपि का भी उल्लेख है, आप उसको पढ़ सकते हैं। तो धार्मिक लोग अपने अपने तरफ इस शब्द को खींचने का प्रयास करते हैं, जबकि वास्तविकता इसके बिल्कुल विपरीत है। अब आप लोग इसको देखें, यहां से भी आपको कुछ चीजें समझ में आएंगी। संस्कृत लिखावट हेतु बम्भी लिपि यानी धम्म लिपि का क्रमिक विकास। यहाँ पर धम्म लिपि में कुछ अक्षर लिखे हुए हैं, उनका स्वरूप कैसे बदल रहा है उसको आप देखिए। ये पहला है, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवें में आपको जो का दिखाई दे रहा होगा, इस का का जो स्वरूप है इसको देखिए। आज हम इस का को कैसा लिखते हैं, ऐसे ही लिखते हैं। तो ये रूप बहुत बाद का है, लेकिन इसी रूप को आजकल कुछ बच्चे ये कहते हैं कि ये तो ईसा से पूर्व का है, कुछ तो कहते हैं एक करोड़ छियानवे लाख ईसा पूर्व का है, जबकि अशोक के काल में ही इस जो का का स्वरूप है वो बिल्कुल अलग था। तो इस तथ्य से हम ये जान सकते हैं कि बम्भी लिपि में जो का बनता था वो कैसा बनता था, फिर उसका रूप धीरे धीरे कैसे परिवर्तित हुआ, ये सारे अक्षरों का रूप धीरे धीरे कैसे परिवर्तित हुआ और आज कैसा है, उससे हम इसके विकास का जो रास्ता है वो समझ सकते हैं। लेकिन हम अहंकार में इतने डूबे हुए हैं और धार्मिकता में इतने पागल हो चुके हैं कि सच को स्वीकार ही नहीं करते हैं। इसमें अच्छे से इस बात को दिखाया गया है कि अक्षरों का स्वरूप कैसे बदल रहा है, फिर भी हम इस बात को स्वीकार करते ही नहीं हैं। बस किसी ने कोई बात कह दी, उसी को हम कॉपी कर करके प्रचारित करना शुरू कर देते हैं। अरे उस विद्वान ने कहा है तो जरूर सही कहा होगा, अरे आप भी तो करो। तो उम्मीद है ये चीज आपको समझ में आई होगी। अब आगे बात करते हैं इस वाले तथ्य की। संस्कृत एक संस्कार की हुई भाषा है। इसका जो उत्तर छुपा हुआ है वो इसके नाम में ही छुपा हुआ है, संस्कृत यानी संस्कारित की गई भाषा। अब किसको संस्कारित किया गया ये भी तो पता होना चाहिए। तो इसके जो शब्द हैं उनको ध्यान में रखो। जैसा कि मैं अपने पिछले वीडियो में आपको बता चुका हूं कि सम्राट अशोक के बाद हमारे यहाँ कई आक्रमणकारी आए, इनकी भाषाएं भी आई, वो पाली प्राकृत में जाके समाहित हुई और उसी को संस्कारित किया गया और उसी का नाम संस्कृत है। पहले बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत, जिसमें कई पांडुलिपियां आपको मिल जाएंगी, इसका रूप परिवर्तित हुआ और अंत में ये क्लासिकल संस्कृत में परिवर्तित हुई, जिसको आज हम देख रहे हैं। आज जो स्वरूप हमारे सामने संस्कृत भाषा का प्रचलित है वो मुश्किल से 700-800 साल का है, लेकिन धार्मिक लोग बार-बार ये क्लेम करते हैं कि ये भाषा सृष्टि बनने से पहले ही बन चुकी थी। उनके द्वारा ऐसी बातें जब की जाती हैं तब ये समझ में आता है कि इन्होंने केवल अपने ग्रंथों का अध्ययन किया है, इतिहास से इनका कोई लेना देना नहीं है और तथ्यों से इस बात का भी कोई लेना देना नहीं है। लेकिन विद्वान वर्ग, पढ़ा लिखा वर्ग भी उसी बात को अगर प्रचारित करे तो समझ लो कि ये धार्मिकता में बहुत ज्यादा ग्रस्त है और शिक्षा से इसका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि शिक्षित व्यक्ति कभी भी अतिशयोक्ति चीज को स्वीकार ही नहीं करेगा। आगे यहाँ पे लिखा है जिसका संस्कार यानी निर्माण पाली भाषा से हुआ है और नागरी लिपि का क्रमिक विकास भी बम्भी लिपि यानी धम्म लिपि से हुआ है। दूसरी बात, संस्कृत का अधिकांश शब्द स्वराकांत नहीं होता है, जबकि बम्भी लिपि और पाली भाषा का सभी शब्द स्वराकांत होना अति आवश्यक है। ये आपको यहाँ पे समझना है। तीसरी बात, संस्कृत शब्द की अंतिम ध्वनि स्वर विहीन करने हेतु इसमें हलंत की आवश्यकता होती है, जिसका निर्माण बम्भी लिपि में नहीं है। बम्भी लिपि में त्रा आकार के बनने वाले वर्ण नहीं है। बम्भी लिपि की वर्णमाला में जैसे ऋषि वाला जो अक्षर है वो और विसर्ग उद्भव नहीं है, जिस वजह से इन सब ध्वनियों का शब्द बम्भी लिपि द्वारा बन ही नहीं सकता। जबकि संस्कृत में इन्हीं ध्वनियों की प्रधानता सबसे ज्यादा है, जिसकी पूर्ति नागरी लिपि का विशिष्ट व्यंजन और चिन्ह करता है। इसीलिए मैंने पिछले वाले वीडियो में ये कहा था कि संस्कृत भाषा नागरी लिपि के लिए ही सुटेबल है। उसे अगर आप ब्राह्मी में लिखने का प्रयास करोगे तो कई त्रुटियां हो जाएंगी। तो कुछ लोगों ने उदाहरण के तौर पर चार शब्द लिख के भी दिखाए थे। आप लिख तो सकते हो, लेकिन त्रुटियों का क्या करोगे? जो अक्षर हैं ही नहीं उन्हें आप कैसे बनाओगे, या फिर उनका स्वतः निर्माण करोगे? अगर आपने उन अक्षरों का स्वतः निर्माण किया तो फिर बम्भी लिपि का पूरा स्वरूप ही बदल जाएगा। राजाओं के अभिलेखों में जो अक्षर नहीं दिखाई देते हैं, आप उन अक्षरों को अपने तरफ से बना के लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहे हो और ये बात कह रहे हो कि संस्कृत भाषा को बम्भी लिपि में लिखा जा सकता है या धम्म लिपि में लिखा जा सकता है। देखिए हमारे पास ये उदाहरण है। क्या आपके पास कोई ग्रंथ है ऐसा जिसमें संस्कृत भाषा को ब्राह्मी लिपि में लिखा गया हो? बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत को ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है, लेकिन आज की जो क्लासिकल संस्कृत है, किसी एक ग्रंथ का आप उदाहरण दे दीजिए जिसमें क्लासिकल संस्कृत को ब्राह्मी लिपि में लिखा गया हो, तो आप दे नहीं पाएंगे। हम लोगों ने आज से चार साल पहले इस चीज पे बहुत रिसर्च की है, क्या ऐसा संभव है, और लिखने का भी प्रयास किया है, लेकिन कई त्रुटियां होने के कारण हम लोगों ने उस विषय को छोड़ ही दिया था। संस्कृत भाषा के लिए नागरी लिपि ही उपयुक्त है, उसके लिए ब्राह्मी लिपि उपयुक्त नहीं है। लिखने को तो कोई भी व्यक्ति जबरदस्ती कुछ भी लिख देगा। हिंदी को हम रोमन लिपि में लिख सकते हैं, लेकिन क्या हिंदी की मूल लिपि रोमन लिपि है? नहीं है। तो जो मूल लिपि है वो सबसे उपयुक्त होती है और संस्कृत की जो मूल लिपि है वो नागरी लिपि है। तो जबरदस्ती इसको ईसा पूर्व में स्थापित करने का प्रयास ना करो। आगे यहाँ पे क्या लिखा है और मैं आपको बताता हूं। अब आप लोग इसको समझो, ये बहुत जरूरी है। आपको यहाँ पर एक बच्चा बैठा दिखाई दे रहा होगा, शायद ठीक से बैठा दिखाई नहीं दे रहा होगा, तो यहाँ पर मैं एक फोटो लगा दूंगा ताकि आप लोग इसे अच्छे से देख सकें। अंबाला के पास 1965 ईस्वी में सुध नामक स्थान से मिट्टी का बना एक खिलौना मिला था, जिसमें एक बैठे हुए बच्चे की मूर्ति बनी है। वह बच्चा अपने हाथ में लिखने वाली एक तख्ती यानी स्लेट पकड़ रखा है, जिस तख्ती पर बम्बी लिपि की वर्णमाला का स्वर या व्यंजन अंकित है। इस खिलौने के बारे में जो पुरातत्ववेताओं का कहना है कि यह खिलौना ईसा से दूसरी शताब्दी पूर्व का बना है। वर्तमान में यह जो खिलौना है वो कहाँ है? राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली में रखा है ये। अब यहाँ से कुछ इतिहासकारों की पोल खुलने वाली है। लिखा है आगे, अब आज के समय में निश्चित एजेंडा के तहत जितने भी लोग लेखन करने वाले हैं उनमें से कुछ लोगों का लेखन बम्भी लिपि, जिसे ब्राह्मी लिपि भी कहा जाता है, कि स्वर व्यंजन पर निहित है। इन लोगों के अनुसार इस बालक की गोद में जो तख्ती है उस तख्ती पर बम्भी लिपि का स्वर यानी छोटा बड़ा छोटी बड़ी ये अंग आह तक लिखा है, यानी बारह जो अक्षर हैं वो लिखे हुए हैं, इसीलिए इसको बारह खड़ी कहा जाता है। जबकि ये एक निश्चित एजेंडा है इतिहास को बदलने का। इस बच्चे, अभी मैं आपको ये फोटो दिखा रहा हूं, इस बच्चे की तख्ती पर बारह खड़ी लिखी ही नहीं है, जबकि कुछ इतिहासकारों ने इसे झूठ के रूप में लोगों के सामने परोसा है। अब जो बच्चे पॉडकास्ट में बैठ के उदाहरण देते हैं वो ऐसे ही इतिहासकारों का उदाहरण देते हैं जिन्होंने षड्यंत्र के तहत लोगों को गलत जानकारी दी। तो इस बच्चे की स्लेट में क्या लिखा है वो मैं आपको बताता हूं। ईसा पूर्व के जितने भी अभिलेख आज प्राप्त हैं उन सभी अभिलेखों पर स्वर का जो प्रयोग हुआ है उस अनुसार बम्भी लिपि के स्वर में अक्षर की संख्या मात्र आठ है, बारह नहीं है, केवल आठ है। और वो इस प्रकार है, छोटा बड़ा छोटी बड़ी, इस प्रकार है। ये जितने आपको यहां पर दिख रहे हैं केवल इतने ही हैं। और पीछे जो मैंने अभी आपको दिखाया था, यहां पे देखिए, यहां पे कितने हैं, बारह हैं। इसीलिए मैं कहता हूं कि षड्यंत्र में कुछ इतिहासकार भी शामिल हैं, कुछ क्या अधिकतर इतिहासकार शामिल हैं। इसीलिए मैं राजीव पटेल जैसे उन तमाम विद्वानों को नमन करता हूं जो सच लिखने का साहस करते हैं, वरना अधिकतर लोग तो लिखने का साहस ही नहीं करते हैं। तो यहां से ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब इसको देखिए, बम्भी लिपि में जो व्यंजन है वह इस प्रकार है। तो यहाँ पे कई जो अक्षर हैं वो मौजूद ही नहीं है, जैसे ये हैं ही नहीं, विसर्ग, हलंत, इनका प्रयोग होता ही नहीं है। क्या इनके बिना संस्कृत लिख सकते हो? अगर संस्कृत को ब्राह्मी लिपि में लिखना है तो इनका आपको स्वतः निर्माण करना पड़ेगा क्षत्रज्ञा का, और स्वतः निर्माण करके लिख सकते हो। जबकि मूल बम्भी लिपि में या ब्राह्मी लिपि में वो अक्षर हैं ही नहीं। अशोक के अभिलेखों को उठा के देख लो, उसमें कितने अक्षरों का प्रयोग किया गया है। जबकि आज की संस्कारित भाषा यानी संस्कृत और हिंदी की वर्णमाला में जो व्यंजन है उसमें बम्भी लिपि वाले व्यंजन का पूर्ण समावेश तो है ही, साथ ही भाषा के बढ़ते विकास क्रम के साथ संस्कारित भाषा यानी संस्कृत और हिंदी में कुछ मात्रा का क्रमिक विकास भी हुआ है। जैसे आप इन अक्षरों को देखिए, ये ब्राह्मी लिपि में नहीं है, नागरी लिपि में है। अब आज की संस्कृत भाषा में जो क्रमिक विकास करते हुए व्यंजन की मात्रा बढ़ी है, उस मात्रा से आज कोई ध्वनि का निर्माण होता है तो वैसी ध्वनि का निर्माण सिर्फ संस्कृत या हिंदी की भाषा में ही हो सकता है। ये बात बिल्कुल सही है। वैसी ध्वनि को ब्राह्मी लिपि और पाली भाषा से जोड़कर दिखाना या देखना एक निश्चित एजेंडा के तहत लेखन का प्रभाव ही कहा जा सकता है। जैसे ब्राह्मण, ब्राह्मी, क्षत्रिय, शूद्र, ज्ञानी, ऋषि, यज्ञ, श्री इत्यादि के इतिहास को समझना हर किसी के बस की बात नहीं है। आपके पास भले ही पीएचडी की डिग्री हो, अगर आपके पास तर्क नहीं है, सोचने समझने की क्षमता नहीं है, तो आप इतिहास को जान नहीं सकते। तो उम्मीद है आपको ये चीज यहां से समझ में आई होगी। अगर नहीं आई है तो वीडियो को एक बार फिर से देख लो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। अगर आप लोग इस बुक को पढ़ना चाहते हैं तो इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, Telegram चैनल पे आपको मिल जाएगी, तो वहां से मंगवाकर इस बुक को आप लोग जरूर पढ़ें ताकि आपके दिमाग की जो बत्ती है वो जल जाए और झूठ को परोसने वालों के सामने आप लोग प्रश्न खड़े कर सकें।